Hello everyone and welcome to PW OnlyIAS. दोस्तों स्वागत है आप सभी का science editorial of the week में, जहां पर हम डिस्कस करते हैं खूब सारा साइंस। 22 फरवरी से 28 फरवरी के बीच में जो इंपॉर्टेंट साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं कि पापा ने डिटेक्ट किया है सीएमई। क्या है भाई पापा? एक प्लाज्मा एनालाइजर है एक्चुअल में। आदित्य एल वन मिशन का प्लाज्मा एनालाइजर है जिसने कोरोनल मास इजेक्शन को पहली बार डिटेक्ट किया है। अब इसकी स्टडी वगैरह करेगा तो इसके बारे में बढ़िया से पढ़ेंगे हम लोग और देखेंगे कि ये सोलर लेयर्स कैसे होते हैं। सोलर लेयर बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो समझ में आएगा ना तो काफ़ी गुत्थियाँ सॉल्व हो जाएंगी। कोरोनल मास इजेक्शन निकलता कहाँ से है, सोलर स्टॉर्म क्या होते हैं, हमारे अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को कैसे डिविएट करता है वगैरह वगैरह। फिर अगला आर्टिकल हमारा नोवेल बोन ग्राफ्टिंग मटेरियल से रिलेटेड है। तो आईआईटी कानपुर ने भी फॉरेन यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर ना हड्डियों को जोड़ने के लिए एक बहुत ही नया मटेरियल ईजाद किया है। उससे बहुत बार जब हड्डियाँ टूट जाती हैं, टूटने के साथ साथ मान लो बीच में कुछ डिफेक्ट आ गया और वो हड्डी अब इस तरीके से बीच में पूरा खोखला है, तो इसको ज्वाइन करने के लिए, इसको न्यूट्रिशन या ऑक्सीजन का जो पूरा लेयर इसको ज्वाइन करने के लिए चाहिए होता है वो नहीं मिल पाता है। तो उस जगह पर एक स्कैफोल्डिंग लगा देते हैं हम लोग। जैसे हम लोग ऊंची ऊंची बिल्डिंग में पेंट करने के लिए या फिर कोई भी साइनेज बोर्ड वगैरह लगाने के लिए स्कैफोल्डिंग लगाते हैं ना, वैसे इसके बीच में स्कैफोल्डिंग लगा देते हैं हम लोग। तो वही मटेरियल इन्होंने निकाला है। अगला आर्टिकल हमारा एक्सटेंडेड रेंज ब्रह्मोस मिसाइल से होगा, जो कि इंडियन नेवी में हाल फिलहाल में कई सारे नए ब्रह्मोस मिसाइल इंडक्ट किए जाएंगे और इनका रेंज भी अब बढ़ गया है। अगला आर्टिकल हमारा ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन से रिलेटेड है। दो ऐसे नए पावर प्लांट आए हैं तो उनके बारे में पढ़ेंगे। काला आज़ार के बारे में लास्ट आर्टिकल में पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं पहले आर्टिकल से अपने। Plasma analyser package for Aditya, यही है पापा, ठीक। अब पापा ने क्या किया है, सीएमई डिटेक्ट किया है, मतलब कोरोनल मास इजेक्शन को डिटेक्ट किया है। अब सोलर विंड का हमारे अर्थ पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा उससे, या फिर उसको पढ़ने से पहले हम लोग क्या करते हैं, एक बार ना सन के लेयर्स देख लेते हैं। हालांकि हमने बहुत बार ऐसे दूसरे वीडियोस में भी डिस्कस किया होगा, बट इसको एक बार वापस से कर लेते हैं ताकि ये आप लोग को भी रट जाए। ये देखो, ये पहला जो बिल्कुल अंदर वाला पार्ट कोर देख रहे हो ना, यही वो एरिया है जहाँ पर सारे के सारे न्यूक्लियर रिएक्शंस होते हैं। और ये न्यूक्लियर रिएक्शन हो रहे हैं तभी शायद ये सन जिंदा भी है, अदरवाइज़ ये तो बिल्कुल छोटा सा बहुत ही डेंस मटेरियल बन चुका होता। तो सोचो कि जब इसके पास इतना सारा मास है तो ग्रेविटी कितना ज़्यादा होगा। उस ग्रेविटी के अंदर ये पूरा सामान ही जाएगा छोटे से बॉल के अंदर। उसको सस्टेन करने के लिए एक ऑपोजिट रिएक्शन देता है, क्या? Nuclear reaction. यहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। फ्यूजन में क्या होता है, जितने भी हाइड्रोजन एटम हैं वो हीलियम एटम्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब बोलो अगर कि ये कब तक चलेगा, जब तक हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन खत्म हो गया तो क्या करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हीलियम को फिर लिथियम में कन्वर्ट करेंगे। इस तरीके से जब हीलियम खत्म हो जाएगा तो लिथियम को कार्बन में कन्वर्ट करेंगे।
जब लिथियम भी खत्म हो जाएगा तो कार्बन को दूसरे मटेरियल और करते करते आयरन तक पहुंच जाएंगे। लेकिन आयरन के पहुंचने के बाद ये ऑलरेडी इतना ज़्यादा डेंस हो चुका होगा कि अब न्यूक्लियर रिएक्शन इसके ऑपोजिट रिएक्शन नहीं लगा पाएगा और ये बिल्कुल तेज़ी से ब्लास्ट होगा। और उसी टाइम पर ये या तो अगर छोटा सन है तो फिर तो न्यूट्रॉन स्टार जैसा बिल्कुल डेंस ऑब्जेक्ट बन जाएगा, या अगर बहुत बड़ा स्टार है तो ब्लैक होल भी क्रिएट हो सकता है। तो ये सारा का सारा खेल कहाँ पर होता है? कोर। इसका अगला जो दूसरा लेयर है ना वो है रेडिएटिव जोन। यहाँ पर लिखा हुआ है देखो, ये रेडिएटिव जोन क्या है? जितने भी रिएक्शंस निकलते हैं इनसे बहुत सारे निकलते हैं फोटॉन्स। अब ये फोटॉन्स जो हैं वो ट्रैवल करना चाहते हैं ऊपर तक, लेकिन रेडिएटिव जोन में जाके फंस जाते हैं। रेडिएटिव जोन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डेंस होता है तो फोटॉन्स इतनी तेज़ी से ऊपर निकल नहीं पाते हैं। और पता है आपको कि एक, एक ही फोटॉन को सरफेस तक पहुंचने के लिए कम से कम हज़ारों साल लग सकते हैं, थाउजेंड्स ऑफ ईयर लगते हैं, तब जाके वो सरफेस तक पहुंचता है और फिर हम लोग को दिख रहा है। मतलब आज के टाइम पर कोई भी फोटॉन अगर अर्थ पर आया है ना सन से, तो समझो कि वो हज़ारों साल पहले कभी निकला होगा या वो बन चुका होगा जो अब पहुंचा है। ठीक है, तो ये है हमारा रेडिएटिव जोन। डेंसिटी बहुत ज़्यादा होने की वजह से हज़ारों साल लग जाते हैं। और ये उसके बाद पहुंचता है अपने तीसरे लेयर जिसका नाम है कन्वेक्टिव जोन। कन्वेक्टिव जोन बहुत ईजी है। जैसे कि जब हम लोग अपने गैस सिलेंडर या फिर गैस पर हम लोग क्या करते हैं, पानी उबालते हैं। यहाँ पर रख के हमने पानी उबाला, तो पानी उबलता कैसे है? पानी उबलता है भाई बुलबुले के तौर पर, ऊपर ऊपर जाता है, है ना। गर्म पानी जो भी होता है वो सब ऊपर होता है और जितने भी ठंडे पानी होते हैं वो इंटर्न नीचे आ जाते हैं। तो ऐसा ही यहाँ पर भी होता है। ये जितने भी गर्म फोटॉन्स निकल रहे हैं ना यहाँ से, वो सब इस कन्वेक्शन जोन में ऊपर जाते हैं और जो ठंडे हो जाते हैं वो नीचे भी आते हैं। तो एक कन्वेक्शन करंट बनता है यहाँ पर भी, साइकिल ऑफ कन्वेक्शन बन सकता है। ये किस चीज़ के लिए काम आएगा भाई? ये ना थर्मल एक्टिविटी या फिर हम बोल सकते हैं कि थर्मल स्टेबिलिटी के लिए काम आएगा। यही सन की थर्मल स्टेबिलिटी को मेंटेन करके चलता है। और सबसे बड़ी बात क्या है, यही कनेक्टिव जोन से इस पूरे सन का जो मैग्नेटिज्म है, मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टी शो करता है, वो यहीं से निकल कर आता है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए। इसके बाद जो चौथा लेयर है वो है हमारा यहाँ पर देखो ये लेयर, ये चौथा लेयर है, इसका नाम है फोटोस्फीयर। फोटोस्फीयर क्या करता है? फोटोस्फीयर आप ऐसा बोल सकते हो कि अगर हम लोग अभी दोपहर में सूरज को गलती से भी अगर नंगे आंखों से देख लेते, वैसे देखना नहीं चाहिए, लेकिन अगर कभी गलती से भी दिख गया तो जो हमें एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दिखता है वो क्या दिखता है भाई? वो फोटोस्फीयर ही दिखता है हमें। इसको बोल सकते हैं यही सबसे ज़्यादा विजिबल एरिया है अभी हम लोग के लिए, है ना। और साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा ब्राइट होता है, डिस्क लाइक शेप होता है। लेकिन अगर हम लोग इसमें और एक्सपेरिमेंट्स करके देख रहे थे तो हमें दिखा कि भाई इसके अंदर ना यहाँ पर काले काले रंग के धब्बे पड़े हुए हैं ऐसे, और ये काले काले रंग के धब्बे इतने बड़े हैं कि शायद एक धब्बा अर्थ साइज के बराबर भी हो सकता है, इतना बड़ा है। ये सब हैं क्या? ये सब एक्चुअल में होते हैं सन स्पॉट्स।
सन स्पॉट्स। ये सन स्पॉट क्या शो करता है? सन स्पॉट दो चीज़ें आप इसको समझ सकते हो कि देखो, पहली चीज़ तो ये टेम्परेचर यहाँ का, इन सन स्पॉट्स का टेम्परेचर कम होगा, इसीलिए इनका कलर जो है वो थोड़ा डार्क हो गया है। फिर इसके बाद आप सबसे पांचवा लेयर देखो ऊपर का, ये रहा क्रोमोस्फियर। ये क्रोमोस्फियर क्या करता है भाई? देखो क्रोमोस्फियर जब भी सोलर इक्लिप्स होता है तो सोलर इक्लिप्स में जो बिल्कुल चारों तरफ, मान लो ये हमारा सन है और इसने अब चंद्रमा ने पूरे सन को ढक दिया है। जब पूरे सन को ढक दिया तो इसके बाहर बाहर से ना कभी-कभी ऐसे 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 कुछ चीज़ें दिखती हैं रेड रेड कलर की। ये जो ऐसे आड़ी तिरछी चीज़ें दिख रही हैं ना, ये ही कहलाता है क्रोमोस्फियर। क्रोमोस्फियर तभी दिखता भी है जब हमारे सोलर इक्लिप्सेस आते हैं, रेड रिंग जैसा दिखता है एक पूरा। तो इससे, इससे यही वो लेयर है जहाँ से सोलर विंड्स ओरिजिनेट होती हैं भाई, समझ रहे हो? सोलर विंड्स कहाँ से ओरिजिनेट होती है कभी पूछता है तो क्रोमोस्फियर से ओरिजिनेट होती है। और यहाँ पर एक constant stream of charged particle, solar, solar stream या सोलर विंड्स जिसको हम लोग बोल रहे हैं, ये सोलर स्ट्रीम क्या होती है? चार्ज्ड पार्टिकल का एक कांस्टेंट स्ट्रीम है जो कि अर्थ के तरफ या बाकी प्लैनेट्स के तरफ भी बहुत तेज़ी से आता है। इसी को हम लोग सोलर स्टॉर्म बोलते हैं हमारे अर्थ पे। और सबसे बड़ी बात, हम लोग जब बचपन में सन का फोटो बनाते थे तो कैसे बनाते थे भाई? ऐसे ऐसे बनाते थे। एक्चुअल में हम लोग बड़े ही समझदार थे बचपन में भी। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में ना सन का आउटर लेयर का जो ये डायग्राम है ना, ये ऐसा ही है, आउटर लेयर इसका बहुत ज़्यादा डिफाइंड नहीं है। तो ये वाला जो हिस्सा है उसको हम लोग इसका आखिरी लेयर बोलते हैं, जिसको हम लोग नाम देते हैं कोरोना। और कोरोना जो है ना वो मिलियंस ऑफ किलोमीटर दूर तक ये फैला हुआ है। तो कभी-कभी हम लोग सन को ऐसे भी बनाते थे जिसमें हम लोग ऐसे पूरे लपटे निकाल देते थे सन की, ऐसे ऐसे बनाते थे ना जब हम लोग थोड़े बड़े हो गए थे। तो ऐसे ऐसे जो निकाल रहे हैं, ये क्या निकाल रहे हैं भाई? ये, ये निकाल रहे हैं कोरोना, है ना। इसका कोरोना देखो कहीं पर बहुत ज़्यादा मिलियंस ऑफ किलोमीटर तक एक्सटेंड हो गया है, कहीं पर बहुत ही कम है। तो इसीलिए डिफाइंड आउटर लेयर नहीं है सन का हमारे पास। इसको बोलते हैं कोरोना, आउटर मोस्ट लेयर है ये। और यहीं से आप समझ सकते हो कि जो कोरोनल मास इजेक्शन है वो यहीं से समझ में आ रहा है, कोरोनल मास इजेक्शन। यही कोरोनल मास इजेक्शन की वजह से सोलर स्टॉर्म पैदा होते हैं, ठीक। Coronal mass ejection violent explosions होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर इस डायग्राम में देख रहे हो। ये देखो, ये जो आपने देखा ना अभी, ये क्या है? ये है अपना कोरोनल मास इजेक्शन। तो ये इतना छोटा नहीं है, आपको अगर एक थोड़े और बड़े पिक्चर में दिखाता हूँ, ये देखो आप, ये जब एक कोरोनल मास इजेक्शन निकलता है ना तो बहुत सारे प्लैनेट्स को आगे लेके बढ़ता है। और इनफैक्ट ये देखो कॉन्स्टेंटली अपने चार्ज्ड पार्टिकल्स को ये बाहर भेज रहा है। ये जो चार्ज पार्टिकल है इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लाज्मा।
और यही प्लाज्मा को कौन एनालाइज कर रहा है? आदित्य एल वन मिशन का पापा, प्लाज्मा एनालाइजर, ठीक है। तो इसी प्लाज्मा को हम लोग स्टडी कर रहे हैं। अब ये हमारा जो आदित्य एल वन मिशन ये बीच में है, ये पहली बात तो आप सबको पता होगा लेग्रांज वन पॉइंट पर है, है ना। अब इसके साथ साथ लेग्रांज वन पॉइंट पर होने के साथ साथ ये जो अभी हम लोगों ने प्लाज्मा एनालाइजर पढ़ा, इसके अलावा और क्या क्या पढ़ रहा है भाई ये, इसकी और क्या क्या क्षमताएं हैं। तो ये देखो, एक तो क्रोमोस्फीयर के बारे में पढ़ेगा, एक फोटोस्फीयर के बारे में पढ़ेगा, कोरोना के बारे में पढ़ेगा, कोरोनल मास इजेक्शन के बारे में पढ़ेगा, मतलब जितने भी सरफेस फिनोमेनाज हैं, सन स्पॉट्स के बारे में पढ़ सकता है। वो सारी चीज़ें अपना Aditya L one mission complete करके आएगा, जिनके बारे में स्टडी करेगा, ठीक है। इतनी बातें सब समझ में आ गई आप सभी लोग को। अगर ऐसे ही बहुत ही सिंप्लीफाइड वर्जन चाहिए और जो भी मैं आर्टिकल्स बताता हूँ ना, उनके अब मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस भी देने के लिए। अगर उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करना चाहते हो तो आप ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर आपको रेगुलर बेसिस पर क्वेश्चंस मिलते जाएंगे, आप उनको सॉल्व करके अपना रिवीजन पूरा इंश्योर कर सकते हो। तो आप इसको चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। फिलहाल हम बात कर रहे थे कोरोनल मास इजेक्शन की। कोरोनल मास इजेक्शन अब हमें समझ में आ गया कि भाई क्या है, प्लाज्मा का एक एनर्जेटिक मैग्नेटिक फील्ड के साथ सन के कोरोना से स्पेस में एक लार्ज एक्सपल्शन है। अब तो समझ में आ गया है कि नहीं। देखो, और इसका इफेक्ट क्या होगा, जब भी ये इफेक्ट इस तरीके से देखो आप इस वाले पिक्चर में कि यहाँ पर हमारे अर्थ के पास ये जो ब्लू लाइंस देख रहे हो ना, ये हमारे अर्थ का मैग्नेटिज्म है या फिर मैग्नेटोस्फीयर बोल सकते हो आप। ये जो मैग्नेटोस्फीयर है ये कुछ यहाँ पर हमारा अर्थ है और इससे ये सारे रेज निकल रहे हैं। तो हमारा मैग्नेटोस्फीयर बहुत बार इस चार्ज्ड पार्टिकल्स को डिफ्लेक्ट करता है, लेकिन कभी-कभी ये चार्ज पार्टिकल वाला जो हमारा मैग्नेटोस्फीयर है ना, इसको डिस्टॉर्ट करके पूरा घूमते हुए हमारे पोल्स पर आ जाता है, और जब ये पोल्स पर आता है तो वहाँ पर बनाता है ऑरोरा। ये इसका ऑरोरा कब बनता है कि जब ये सोलर स्टॉर्म या फिर जो चार्ज्ड पार्टिकल हैं ये हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट गैसेस जैसे कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, इन सब के साथ जब एक्ट करते हैं और बहुत तेज़ी से जब इनको धक्का लगाते हैं ना, तो इनसे भी कुछ इलेक्ट्रॉन इनके आउटर मोस्ट शेल के बाहर निकल जाते हैं। और जिस हिसाब से ये इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं ये अपने विजिबल रेंज में एनर्जी रिलीज़ करते हैं, और ये विजिबल रेंज की जो एनर्जी है वो अलग-अलग कलर की होती है, कभी रेड कलर की होती है, कभी ग्रीन कलर की होती है, कभी ऑरेंज कलर की होती है। तो इसीलिए हम लोग को ये ऑरोराज भी दिखते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I think this is more than clear. अब आप ये समझ लीजिए कि प्लाज्मा का टेम्परेचर कितना है। प्लाज्मा का टेम्परेचर अप्रॉक्सीमेटली अगर क्रोमोस्फेरिक प्लाज्मा की बात करें तो ये 104 केल्विन है। यहाँ पर एक चीज़ का बस मैं आपको और बात बताऊंगा कि यहाँ पर जो हमारा फोटोस्फीयर है, फोटोस्फीयर का टेम्परेचर ना काफ़ी कम होता है विद कंपैरिजन टू क्रोमोस्फीयर और कोरोना। सबसे ज़्यादा तो कोरोना का होगा। आप पूछोगे ऐसा क्यों? ऐसा मुझे नहीं पता है, सॉरी, और मुझे नहीं, किसी को नहीं पता है, इसीलिए तो स्टडीज़ कंडक्ट की जा रही हैं कि आखिरकार रीज़न क्या है, कोरोना ज़्यादा वार्म क्यों है एक्चुअल में। कुछ हाइपोथेसिस हैं इसके पीछे, कारण बताए जा रहे हैं, बट एग्जैक्ट रीज़न नहीं पता है। तो जब एग्जैक्ट रीज़न नहीं पता है तो जब पता चलेगा तो डिस्कस कर लेंगे, अभी दिमाग लगाने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये पूरा हम लोगों ने एक आर्टिकल डिस्कस कर लिया फटाफट से, ये सारे डिटेल्स वगैरह लिखे हुए हैं, इनको तो आप हमेशा पढ़ते ही रहते हो। अगला आर्टिकल पे हम जाएं उससे पहले छोटी सी इन्फॉर्मेशन की RPP 2.0 एक रिगरस बेसिस का टेस्ट सीरीज़ है। जैसे अभी आप लोग के एग्जाम्स पास आ रहे हैं Prelims के, आप लोग को चाहिए कि आप लोग डेली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो एक वेल डिफाइंड शेड्यूल के अंदर। तो इसमें ना कुछ ऐसे 50-60 डेज जो बाकी बाकी हैं हमारे पास, उनसे हम लोगों ने एक शेड्यूल बनाया डेली बेसिस का। आपको उनके बेसिस पर 40 क्वेश्चन जीएस के मिल जाते हैं और 20 क्वेश्चन आपके सीसैट के मिल जाते हैं डेली बेसिस पर सवेरे सवेरे 7 बजे। और यही गेम चेंजर है, 7 बजे, सच बता रहा हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ ऑफलाइन में भी पढ़ाने आते हैं, मैं भी उनको जब पढ़ाने जाता हूँ तो मुझे भी हैरानी होती है, दंग रह जाता हूँ मैं देख के कि कैसे रेगुलर बेसिस पर ये लोग आके मेहनत कर रहे हैं। बट डेफिनेटली आप भी समझिए कि मेहनत ही इस गेम का अल्टीमेट की है। तो आप भी अगर मेहनत कर रहे हो और उस मेहनत को थोड़ा सा और प्रैक्टिकल फॉर्म में देखना भी चाहते हो कि कितना रिजल्ट आ रहा है अपना, तो ऑल इंडिया रैंकिंग वगैरह के साथ साथ इसमें डेली जीएस सी सेट हो गया, कंप्लीट सी सेट की क्लासेस मिल जाती हैं आपको रिकॉर्डेड, जीएस के पेपर डिस्कशंस सारे तुरंत ही हो जाते हैं। 7 बजे से 8:20 तक में आपके जीएस सी सेट सारे हो जाते हैं, फिर तुरंत ही 1 घंटे का डिस्कशन भी हो जाता है उन पेपर पे। तो कभी भी कॉन्सेप्ट वगैरह छूटा होता है ना, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी भी आते हैं, बोलते हैं अरे सर ये वाला कॉन्सेप्ट अपने को पता नहीं था कि इस तरीके से सॉल्व करते हैं, नहीं तो हम लोग काफ़ी बढ़िया से पहले ही समझ जाते हैं। हमें लग रहा था साइंस एंड के क्वेश्चन यूं ही कुछ भी यूपीएससी पूछ लेता है। तो this is the beauty of discussion. तो आप चाहो तो इसको आराम से ज्वाइन कर सकते हो, आप हिंदी, इंग्लिश, ऑफलाइन, ऑनलाइन सारे मीडियम्स में ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए अगर और जानकारी चाहिए तो nine nine two zero six one three six one three पर कॉल कर लेना, या फिर आप डायरेक्टली PW डॉट लाइव पर विजिट कर लेना, ठीक। अगला आर्टिकल हमारा बोन ग्राफ्टिंग से रिलेटेड है। तो जैसा मैंने बताया कि कनाडा का एक बायोटेक कंपनी है, कॉनलिस ग्लोबल नाम है इसका। इसके साथ मिलकर आईआईटी कानपुर ने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, जिसके अंदर में इन लोगों ने ना लाइसेंसिंग ली है बोन रीजनरेशन फैसिलिटी के लिए। एक ऐसा टेक्नोलॉजी है जब बोन को हम लोग रीजनरेट करते हैं। देखो हमारे शरीर में आपको भी पता है कि बहुत बड़े बड़े बोन्स हैं, लेकिन कभी इन्फेक्शन हो जाता है ना उन सब में, तो फिर उनको रिप्लेस करने के लिए अभी तक तो हम लोग मेटलिक रॉड्स लगाते हैं और कोशिश करते हैं, केवल इंतज़ार करते रह जाते हैं कि भाई अब बोन बने, अब बोन बने। बोन्स को बनने के लिए ना उनके बीच में प्रॉपर रेड ब्लड सेल्स का ट्रांसमिशन होना चाहिए, उसमें ऑक्सीजन का ट्रांसमिशन होना चाहिए। लेकिन अगर कभी-कभी मान लो हड्डियों के बीच में ना बहुत दूरियां हैं, मान लो इतना दूर है, तो अब इनके बीच में ये सेल्स कनेक्टेड ही नहीं होंगे कभी ऊपर तक, है ना। गैप अगर बहुत बड़ा है तो ब्लड वेजल्स टू ब्लड वेसल्स कनेक्ट ही नहीं हो पाएंगे, नए टिश्यूज़ बन ही नहीं पाएंगे और इसीलिए ये बोन्स सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इसी के लिए यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं कि स्कैफोल्डिंग लगा देते हैं। ये देखो, ये अलग से एक स्कैफोल्डिंग मटेरियल है, वो कुछ ऐसा दिखता है। इसका नाम बड़ा ही खतरनाक सा है, इसको nano high hydroxy apatite based porous polymer composite scaffolds बोलते हैं। ठीक है, अगर याद कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज इतना समझ लेना कि नैनो स्ट्रक्चर पर बेस्ड है और हाइड्रोक्सी एपेटाइट है। हाइड्रोक्सी एपेटाइट अगर याद होगा तो भी काफ़ी हद तक आप लोग इसको रख लोगे। एच ए पी बोलते हैं वैसे इसको छोटे में, तो एच ए पी हम लोग भी बोलते हैं। ठीक है, तो एच ए पी कर लेते हैं, थोड़ा ईजी है हमारे लिए भी। तो ये क्या है बच्चों, ये एच ए पी है। ठीक है, यहाँ पर देखो लिखा भी हुआ है एच ए पी है। तो ये क्या नाम था भूल गया मैं भी, हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी एक बार और पढ़ लेते हैं, हाइड्रोक्सी एपेटाइट। ठीक है, हाइड्रोक्सी एपेटाइट जो है वो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है। देखो इसके अंदर देख रहे हो आपकी बहुत छोटे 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 ऐसे क्या है, पोरस नेचर है इसका। और सबसे बड़ी बात, ये पोरस नेचर के साथ होने के ये हाइड्रोफिलिक नेचर का है। देखो हमारे शरीर में किसी भी एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स को, एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स नहीं बोलते हैं, मतलब कोई भी एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट को अगर आप इम्प्लांट करते हो ना, उसका हाइड्रोफिलिक होना बहुत ज़रूरी है अगर उसको अच्छे से घुल मिल के रहना है। तो कुछ चीज़ जैसे मान लो मेटल के रॉड्स लगाते हैं, स्क्रू लगाते हैं ऑर्थोपेडिक सर्जन्स, तो उनका हाइड्रोफिलिक नेचर नहीं होता है क्योंकि वो बाद में शरीर से बाहर निकाल दिए जाएंगे। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि शरीर के अंदर हमेशा रहेंगी, तो उनको हाइड्रोफिलिक होना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो इसी तरीके से जो ये एच ए पी ए है अपने पास, ये हाइड्रोफिलिक है। और अब देखो इसके छोटे छोटे जो ये होल्स हैं ना, इन होल्स के थ्रू अगर आप लगा दोगे तो अब सारे के सारे ब्लड वेजल्स कनेक्ट हो जाएंगे, ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी मेंटेन हो जाएगी और धीरे धीरे इसी स्ट्रक्चर के ऊपर ही आपका बोन डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा। और इनफैक्ट आप क्या करते हो, बोन डेवलप होने के लिए आप पर्टिकुलर साइट पर आप प्रॉपर मेडिकेशन की बात कर लेते हो, कुछ इंजेक्शन्स वगैरह दे देते हो जिससे कि और तेज़ी से बोन डेवलप हो जाए। तो मतलब ये जो बोन ग्राफ्टिंग है ना अपने पास, ये बहुत सही हो जाएगा। अब इससे हम लोग बोन को रीजनरेट बहुत ईजिली कर पाएंगे। ये बायोकम्पैटिबल है, मतलब कि जो भी बायोडिग्रेडेबल बोल सकते हो इस चीज़ को। टेक्नोलॉजी के फीचर्स बायोडिग्रेडेबल ये बता दिया। अब यहाँ पर ना कुछ वर्ड्स हैं, जैसे कि जब भी ऑस्टियो के नाम से आएगा, कुछ भी चीज़ में अगर ऑस्टियो लिखा है तो आप इसको समझ लेना कि अच्छा ये तो बोन से रिलेटेड होगा पक्का से। तो ओस्टियो इंडक्टिव, ओस्टियो प्रोमोटिव, ये क्या होते हैं? ये ना बोन रीजनरेशन के दो मेजर प्रॉपर्टीज होते हैं। अगर बोन को रीजनरेट करना है तो ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। एक तो बोन के पास अपना हीलिंग प्रोसेस होना चाहिए जिससे कि बोन बनना स्टार्ट हो जाए वापस से, बोन के सेल्स बनने स्टार्ट हो जाए और न्यू बोन ग्रोथ आने लगे उसमें, है ना, पूरे प्रोसेस में नए बोन्स का ग्रोथ भी हो रहा है।
एक और कंडीशन है जिसको बोलते हैं ऑस्टियोब्लास्ट। ये ऑस्टियोब्लास्ट्स क्या होते हैं, जैसे कि हम लोग रेड ब्लड सेल्स वगैरह पढ़ते हैं, वैसे ही समझ लो बोन का जो बिल्डिंग सेल्स होता है वो है ऑस्टियोब्लास्ट। तो यहाँ पर ऑस्टियोब्लास्ट, नए ऑस्टियोब्लास्ट बनने लगते हैं और बायोकम्पैटिबल है तो इसीलिए हमारे बॉडी के साथ अच्छे से इंटरेक्ट करता है। फिर इसके बाद आप देखो लार्ज डिफेक्ट रिपेयर, मतलब क्या है कि इससे ऑक्सीजन सप्लाई, ब्लड फ्लो सब मेंटेन हो जाएगा, ये पढ़ चुके हैं हम लोग। बेनिफिट्स क्या क्या होंगे भाई, बहुत बढ़िया है, बॉडी फ्रेंडली मटेरियल है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, बॉडी के लिए सेफ है, आप उसको यूज़ करो और बोन्स बनाओ। जितने भी बुजुर्ग लोग होते हैं, मान लो उनका हिप बोन फ्रैक्चर हो गया, अब हिप बोन लगाना बहुत मुश्किल होता है, है ना, और उसके बाद वो लोग चल चल फिर नहीं सकते हैं, बोन डेवलप ही नहीं होता बड़े एजेस में, क्योंकि ये जो हम लोगों ने पढ़ा ना अभी ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोब्लास्ट बनना ही बंद हो जाता है ओल्ड एजेस में, तो इसीलिए उसके लिए कुछ अलग से मेडिकेशंस वगैरह चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, साइट पर जाके हम लोग सारे काम कर पाएंगे जहाँ पर अफेक्ट है वो बोन वहाँ पर। तो इसीलिए ये ना बहुत बहुत ही मतलब इनोवेटिव सिस्टम है, आपके ड्रग डिलीवरी में भी बहुत हेल्प करेगा और साथ ही साथ आपके बोन की ग्राफ्टिंग में बहुत हेल्प करेगा। ठीक है, ये पूरा आर्टिकल था। अगला आर्टिकल हमारा ब्रह्मोस मिसाइल के रेंज को इंक्रीज करने से रिलेटेड है और साथ ही साथ ब्रह्मोस को नेवी नेवी ने, इंडियन नेवी ने 220 नए ब्रह्मोस को खरीदने की बात की थी और कैबिनेट की अप्रूवल भी मिल चुकी है उसमें। ठीक है, तो ब्रह्मोस पहली बात तो देख लो, दो रिवर के नाम पर बना हुआ है, एक तो इंडिया का ब्रह्मपुत्रा रिवर है और रशिया का मोस्कवा रिवर है, तो इसीलिए इसका नाम ब्रह्मोस पड़ गया। ठीक है, ब्रह्मपुत्रा मोस्कवा, तो ब्रह्मोस। लेकिन ये ब्रह्मोस है क्या, देखो सबसे पहले इस चीज़ को समझना कि इससे यूपीएससी क्वेश्चन भी पूछ चुकी है। ये ना दो स्टेज का मिसाइल है, एक तो फर्स्ट स्टेज में सॉलिड प्रोपेलेंट बूस्टर लगता है और सेकेंड स्टेज में लिक्विड रैमजेट लगता है। मतलब हम लोग अभी तक ये समझते थे कि भाई एयरक्राफ्ट को दौड़ाना है तो रैमजेट लगा दो, है ना, मस्त बढ़िया दौड़ता है। लेकिन फिर समझ में आया कि यार रैमजेट जो है वो सिर्फ एयरक्राफ्ट में क्यों लगा रहे हैं, हम लोग मिसाइल के ऊपर भी लगा सकते हैं, बढ़िया मिसाइल भी आगे तेज़ी से बढ़ेगा। और सबसे बड़ी बात क्या है कि हम लोग फ्यूल के साथ साथ जो ऑक्सीडाइज़र भेजते हैं वो ऑक्सीडाइज़र भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम लोगों ने क्या कहा, बोला राम रैमजेट इंजन बना दो भाई। रैमजेट इंजन कुछ इस तरीके से होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एक बहुत ही प्रेशराइज्ड एयर लगाते हैं यहाँ पर। मतलब जब इसकी स्पीड मान लो इस डायरेक्शन में, मतलब ये पूरा का पूरा मिसाइल इस डायरेक्शन में जा रहा है और इसके अपोजिट में ये एयर निकल रहा है, एयर इसके अंदर जा रही है और यहाँ पर बहुत तेज़ी से कंप्रेस होगी, यहीं पर वो फ्यूल निकाल के बर्न करते हैं और फिर ये प्रोपेल करता है पीछे की तरफ, तो ये और तेज़ी से आगे बढ़ता है। लेकिन इसको चलने के लिए इसको ना एक बेसिक स्पीड की ज़रूरत होती है, मतलब आपको आराम से कितनी सुपरसोनिक स्पीड होनी चाहिए, सुपरसोनिक स्पीड होगी तभी जाके ये रैमजेट इंजन वगैरह काम करेगा, नहीं तो ये एयर अंदर आता रहेगा, उससे कोई मतलब नहीं है, वो प्रेशर ही नहीं डेवलप हो पाएगा जिससे कि आप अपने फ्यूल को बर्न कर सको। तो दो स्टेज का है, ये समझ में आ गया। रैमजेट लिक्विड रैमजेट इंजन लगा हुआ है, मैक थ्री तक की स्पीड है, मतलब three times speed of sound. Cruise phase में दौड़ता है। क्रूज फेस का मतलब है कि इसको कॉन्टिन्यूसली मैन्यूवर आप कर सकते हो और कॉन्टिन्यूसली ये प्रोपेल होगा, है ना। ये सीधे पाथ पर जाएगा या फिर आड़ा तिरछा कैसे भी ले जाना चाहते हो ये सब लेके जा सकते हो। इसमें वो वाला नहीं है जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं, अगर उनको एक सरफेस से दूसरे सरफेस की ओर जाना है तो वो क्या करते हैं, यहाँ से एक मिसाइल शूट करते हैं ऊपर, फिर उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पर उनका प्रोपल्शन बंद हो जाता है, फिर उसके बाद ग्रेविटी अपने आप ही उनको नीचे ले आती है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं। लेकिन अगर क्रूज मिसाइल है तो आप उनको कहीं पर भी थोड़ा सा ज़मीन से आस पास में ये लोग उड़ते हैं, पंद्रह किलोमीटर की क्रूजिंग होती है, और जब भी टर्मिनल मतलब कि जब भी एंड टारगेट आता होता है तो दस मीटर के नीचे तक भी उड़ सकते हैं ये लोग, मतलब ज़मीन से दस मीटर की ऊंचाई पर भी उड़ सकते हैं। तो इसीलिए इनको हम लोग क्रूज मिसाइल्स बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा ये चीज़। डन। अब इससे अब आप देखो और क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो इनका जो पहली पहली बार जब ब्रह्मोस मिसाइल आई थी ना, तो उसका जो टारगेट या फिर हम वो बोले कि कितने दूर उसका रेंज क्या था, तो रेंज बस तीन सौ किलोमीटर था बस। फिर तीन सौ को पाँच सौ किया गया और अब नेवी, नेवी के लिए, इंडियन नेवी के लिए उसको आठ सौ किलोमीटर भी कर दिया गया है, मतलब साइज़ जो है वो बढ़ा दिया गया है उसका, ठीक है। Special features, fire and forget, एक बार निशाना लगा के अटैक कर दो फिर भूल जाओ, वो अपने आप ही ट्रैक करके पहुंच जाएगा, निशाना लगा के सीधे आएगा। सुपरसोनिक स्पीड पर चलता है, लॉन्ग फ्लाइट रेंज है, लो रडार सिग्नेचर है, मतलब कि स्टील्थ प्रॉपर्टी है इसके पास, छिप जाता है, दिखेगा नहीं आपको जल्दी से। शॉर्टर फ्लाइट टाइम से, अब भाई सुपरसोनिक की स्पीड पर पहुंच रहा है तो ज़बरदस्त बात होगी कि बहुत तेज़ी से पहुंच जाएगा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट ईयर का दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है। बोल रहा है कि बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो जेट प्रोपेल्ड होते हैं सब सोनिक स्पीड पर, और बोल रहे हैं throughout the air flights, मतलब हम यहाँ से उड़ाने के लिए भी इसको प्रोपल्शन करेंगे, फिर नीचे लाने के लिए भी प्रोपल्शन करेंगे। भाई क्यों करेंगे, यहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा क्या, इसी में क्या बोल रहे हैं, क्रूज मिसाइल्स जो हैं वो रॉकेट पावर्ड होते हैं और सिर्फ इनिशियल फेज के फ्लाइट में उनको प्रोपेल करना पड़ता है। ये उल्टा बोल दिया, बैलिस्टिक का यहाँ लिख दिया, क्रूज का यहाँ लिख दिया है, ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत है। फिर बोल रहा है अग्नि फाइव जो है वो एक medium range supersonic cruise missile है। चलो ये तो अभी हमने नहीं पढ़ा, लेकिन अगला स्टेटमेंट ब्रह्मोस को बोल रहा है कि ये solid fuelled intercontinental ballistic missile है।
पहली बात तो ना बैलिस्टिक मिसाइल है और ना ही इंटरकॉन्टिनेंटल है, ठीक है। कितना रेंज देखा हमने, 500-800 किलोमीटर है ही है, कहाँ कॉन्टिनेंट थोड़ी ना डखा देंगे इससे, तो इंटरकॉन्टिनेंटल तो नहीं है इतने में। तो पहली बात गलत, बैलिस्टिक भी नहीं है क्योंकि ये क्रूज है, हमने बात किया ना अभी कि कैसे भी मैन्यूवर कर सकते हो इसको, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। क्या आंसर आ गया? D is the correct answer, neither one nor two. कितना आसान सवाल है ना, अगर बेसिक्स पता हो तो फिर मज़ा ही आ जाए ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने में। अगला आर्टिकल हमारा ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन से है। सिंपल सी बातें करते हैं। अभी हाल फिलहाल में हमारे प्राइम मिनिस्टर सर ने दो नए pressurised heavy water reactors Kakrapar atomic power station के अंदर में उनको नेशन को डेडिकेट किया, स्टार्ट कर दिया। कौन बना रहा है भाई इसको? N P C I L, national sorry nuclear power corporation of India limited. अब इसमें देखो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर का मतलब क्या है। यहाँ पर अभी भी जो फ्यूल है वो फ्यूल क्या यूज़ होता है? यूरेनियम का यूज़ होता है, यूरेनियम 235। इसके बाद यूरेनियम 235 तो ठीक है, लेकिन कूलेंट क्या यूज़ होता है? कूलेंट ही है जो कि हैवी वाटर है, ठीक है। और मॉडरेटर के तौर पर भी हम लोग हैवी वाटर का ही इस्तेमाल करते हैं। हैवी वाटर मतलब डी टू ओ, ठीक है। अब कूलेंट क्या होता है और मॉडरेटर क्या होता है? देखो हम लोग ना जब भी ऐसे एटॉमिक पावर स्टेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर होता है भैया न्यूक्लियर रिएक्शन, न्यूक्लियर फिजन होता है एक्चुअल में। तो जो न्यूक्लियर फिजन होता है, एक बड़ा एटम टूट के दो छोटे-छोटे एटम्स में टूटता है या फिर किसी न्यूट्रॉन्स में टूट जाता है, तो फिर ऐसा ही होता है कि मतलब मान लो ये यूरेनियम का ये एक एटम है, इस पे एकदम तेज़ी से हम लोग बम्बार्ड करते हैं न्यूट्रॉन्स का, ठीक है, न्यूट्रॉन्स न्यूट्रल होते हैं, तो इस पर बम्बार्ड करते हैं और ये दो टुकड़ों में टूट जाता है और इसी के साथ साथ निकलती है खूब सारी एनर्जी। इसी एनर्जी को हम लोग यूटिलाइज करते हैं, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पर एक वर्ड होता है, आप लोग समझना, जिसको हम लोग बोलते हैं क्रिटिकैलिटी। क्रिटिकैलिटी का क्या मतलब है कि हम लोग का देखो ये जो न्यूक्लियर रिएक्शन है, आपको भी पता है कि चेन रिएक्शन है, यहाँ पर क्योंकि यूरेनियम के बाद एक और न्यूट्रॉन निकलेगा, एक न्यूट्रॉन ने इसको मारा, फिर इससे क्या निकला, मान लो दो न्यूट्रॉन निकले और कुछ इधर से निकला, ठीक है, एक और एटम कुछ बन गया। अब ये दो न्यूट्रॉन अलग से फिर एक यूरेनियम एटम को निकलेंगे, वहाँ से भी दो निकलेंगे, फिर उनके भी दो निकलेंगे, इधर के भी दो निकलेंगे, ऐसे करते करते ये क्या हो जाएगा, पूरा चेन रिएक्शन बन जाएगा। लेकिन चेन रिएक्शन को ना हमें रोकना है, हम लोग को इसको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं देनी है, हम लोग को इसको लीनियर ग्रोथ देनी है। और इसी के लिए हमें चाहिए होता है मॉडरेटर।
मॉडरेटर क्या करता है कि ऐसे एक्स्ट्रा रिएक्शंस होने नहीं देता है, रोक देता है उसको। तो न्यूट्रॉन्स की वेलोसिटी कम कर देना, ये सारा काम है मॉडरेटर का। और इसी के लिए हम लोग का इस्त-, क्या इस्तेमाल करते हैं, हैवी वाटर। फिर देखो पूरा इस जो पूरा इंजन है वो काफ़ी वार्म हो जाएगा ना भाई, न्यूक्लियर रिएक्शन हो रहा है सब में, तो इसीलिए हम लोग को उस न्यूक्लियर रिएक्टर को हीट निकालने के लिए या ट्रांसफ़र करने के लिए अगेन हम लोग को कूलेंट की ज़रूरत पड़ती है। और वहाँ पर भी हम लोग वाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कभी-कभी ये हमें हैवी वाटर भी इस्तेमाल करते हैं, दोनों इस्तेमाल करते हैं। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो भाई जो कपरापार एटॉमिक पावर प्लांट है ना, यहाँ पर अच्छे खासे सेफ्टी फीचर्स ऑलरेडी मौजूद हैं, जैसे कि एडवांस्ड सेफ्टी फीचर, जैसे कि स्टील लाइंड इनर कंटेनमेंट। एक यहाँ पर वर्ड लिखा है passive decay heat removal system. क्या मतलब है कि देखो ये ना क्या कर सकता है कि जब भी रेडियो एक्टिव डिके होगा तो उससे जितना भी हीट एमिट होता है उसको वो रिमूव भी करता चलता है साथ के साथ में, तो इसीलिए कभी बहुत हीट नहीं होगा चैम्बर और एक्सप्लोजन होने की संभावनाएं बहुत बहुत कम ना के बराबर रहती हैं। क्रिटिकलिटी या न्यूक्लियर फिजन, क्रिटिकलिटी तो मैंने बता दिया, न्यूक्लियर फिजन के बारे में आप लोग को वैसे भी पता है, वो भी हमने बता दिया कि यूरेनियम 235 को तोड़ के वो स्प्लिट कर देते हैं न्यूट्रॉन्स वगैरह में। फिर इसके बाद कौन रेगुलेट करता है पूरा, तो भाई यहाँ पर देख लो A E R B, atomic energy regulatory board, इसको पूरा रेगुलेट करता है। हमारा अगला आर्टिकल काला अज़र से रिलेटेड है। काला अज़र जिसको हम लोग ब्लैक फीवर भी बोलते हैं, दमदम फीवर भी बोलते हैं और विसरल लेशमैनियासिस भी बोलते हैं। तो अब क्या है, क्यों न्यूज़ में रहा है, क्योंकि अब हम लोगों ने सारे ब्लॉक्स को क्रॉस करते हुए हम लोगों ने टारगेट अचीव कर लिया है, जो कि मैं पहले ही कर लेना चाहिए था बट थोड़ा लेट हो गया इसमें। हम लोग दस हज़ार की जनता में पूरे साल भर में सिर्फ एक केस काला अज़र का आना चाहिए, तब हम लोग अपने टारगेट को मीट करते। नेशनल हेल्थ पॉलिसी और इन सब में यही बातें लिखी हुई थी। काला अज़र जो है ना, आप समझ लो कि एक एनटीडी है। एनटीडी क्या होते हैं, neglected tropical disease. Tropical areas में ज़्यादा पाए जाते हैं, ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में ज़्यादा पाए जाते हैं और निगलेक्टेड है, इन पे बहुत ज़्यादा कोई ध्यान नहीं देता है। काला अज़र आपने कभी सुना है कि आपके किसी आस पड़ोस में किसी को काला अज़र हो गया? बहुत बहुत रेयर। उस केस में ना क्यों ऐसा होता है, क्योंकि हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि हुआ कैसे यार, ये काला अज़र क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है। अगर हो गया और अनट्रीटेड रहा तो डेफिनेटली 95% केसेस में डेथ पक्का है, तो खतरनाक है, लीथल है। तो आखिरकार ये होता कैसे भाई? इसके लिए ना, जैसे मलेरिया कैसे होता है पता है आपको, मलेरिया भी प्रोटोजोआ के कारण ही होता है। इसी तरीके से ये भी एक प्रोटोजोआ पैरासाइट ही है। इसका नाम क्या है, यहाँ पर देखना, लेशमानिया डोनोवानी, लिखता हूँ मैं यहाँ पर, लेशमानिया डोनोवानी नाम है। नाम याद रहता है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका वेक्टर याद रखना, वेक्टर जैसे वेक्टर मलेरिया के केस में क्या है, मलेरिया के केस में कौन से मच्छर है, जरा कमेंट सेक्शन में बता देना मुझे। कोई फीमेल मॉस्किटो है बट क्या है, है ना। तो इसके लिए कौन सा वेक्टर है, इसके लिए सैंड फ्लाई।
सैंड फ्लाई जो है वो अपने साथ एक प्रोटोजोआ यहाँ पर लेकर आती है, ये है लाशमेनिया डोनोवानी। लेशमेनिया डोनोवानी अब यहाँ पर जब आता है तो हम लोग को ऐसा कुछ स्ट्रक्चर यहाँ पर हाथ पैर में दिखने लगता है और इसके वजह से हमें फीवर भी हो जाएगा। और फीवर मतलब आप सिंपल समझो कि फीवर तो चलो वेट लॉस, स्वेलिंग, ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन है आज के टाइम पर यार। कभी वायरल फीवर हो जाता है, 101 डिग्री 100 डिग्री का बुखार, समझ में नहीं आता। और बहुत बार क्या होता है ना, ये विसरल नेचर का होता है। विसरल नेचर का मतलब क्या है कि ये शरीर के अंदरूनी हिस्सों में होता है, बाहर दिखेगा नहीं, अंदर ही अंदर प्रॉब्लम होता रहेगा, लीवर प्रॉब्लम कर दिया। तो इन सब चीज़ों से हम लोग को समझ में नहीं आता है कभी कि एक्चुअल में इसका कॉज क्या है, क्यों फीवर आ रहा है, वेट लॉस क्यों होते जा रहा है, सब प्रॉब्लम। इसीलिए हम लोग इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते और इसीलिए इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, एनटीडीज बोल रहे हैं, ठीक है। अब इसके बारे में समझते हैं कि टाइप्स क्या हैं। तो दो तीन टाइप्स हैं, ये अजीबोगरीब नाम है, इसमें पढ़ लेना बस। कोई मल्टीपल ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है, कोई स्किन सोर्स मतलब स्किन के साथ में डिफेक्शन आता है, और कभी हमारे म्यूकस में म्यूकोसल लीजन्स हो जाते हैं, ठीक है, वहाँ पर भी ऐसे ही प्रॉब्लम्स आते हैं जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो। फिर उसके बाद यहाँ पर देखना, ये कौन है पता है, यही है सैंड फ्लाई। तो अब इसके रोकथाम के लिए किया क्या गया, कैसे हमने इसको निजात पाया इससे? तो सिंपल सा है कि तीन की इंटरवेंशन से सबसे पहले हम लोगों ने कुछ स्प्रे मटेरियल्स निकाला जिससे कि जितने भी सैंड फ्लाई के ब्रीडिंग साइट्स थे वो ब्रीडिंग साइट्स धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो गए। वॉल पर हम लोग प्लास्टरिंग इस मटेरियल के साथ करते थे, गिराल्ड सॉइल है, इनकी दीवालों पर, मतलब दीवालों पर जब गिराल्ड सॉइल के साथ हम लोग प्लास्टर करने लगे तो फिर दीवालों पर सैंड फ्लाइज अपना नेस्ट नहीं बना पाते थे। और साथ ही साथ जो हमारी एक्रीडेटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट हैं, आशा, आशा वर्कर्स को हम लोगों ने एक बड़ा नेटवर्क बनाया और एक कैंपेन चलाया जिससे कि हम लोग ऐसे जो काला आज़ार से प्रभावित पेशेंट्स हैं उनके ट्रीटमेंट को हम सही तरीके से कंप्लीट कर सकें, बीच में छोड़ के भाग ना जाएँ वो लोग। तो गवर्नमेंट इफर्ट्स भी बहुत सारे हैं इसमें, आप देख सकते हो। काला आज़ार को 2030 तक डब्ल्यू एच ओ ने बोला था, टारगेट दिया था कि भाई ख़त्म करना है, trop-, neglected tropical disease road map के अंतर्गत में। लेकिन हमारे इंडिया में भी ऐसा ही था कि काला आज़ार कंट्रोल प्रोग्राम वैसे ही 1991 में चल रहा था। इसमें टारगेट दिया गया कि पहले 2010 में ख़त्म करेंगे, फिर बाद में 2015, फिर 17, फिर 20। इवन नेशनल हेल्थ पॉलिसी भी बार बार टारगेट्स को रिवाइज करता रहा। 2020 का लास्ट टारगेट था जो कि अब 2023-24 में आके हम लोगों ने ख़त्म किया। इवन जो इंटरनेशनल फोरम्स है like Bill and Melinda Gates या फिर N D, N C D C, National Centre for Disease Control, World Health Organization, इन सब ने भी काला आज़ार के एलिमिनेशन की बात की थी हमेशा से। इसमें मेजर डेवलपमेंट्स एक आया है अभी हाल फिलहाल में 2023 अक्टूबर की न्यूज़ है, जिसमें बांग्लादेश पहला कंट्री बना है उन ट्रॉपिकल एरियाज़ में जो कि डब्ल्यू एच ओ ने ऑफिशियली वैलिडेशन दिया है कि भाई यहाँ से काला आज़ार को हम लोगों ने पक्के तौर पर एलिमिनेट कर दिया है, ठीक है। तो बांग्लादेश पहला बन गया है।
इसमें आप समझिए कि इंडिया में 2007 से लेकर 2022 के बीच में लगभग लगभग 98 परसेंट केसेस में डिक्लाइन देखने को मिला है। तभी तो अब हम लोग एलिमिनेशन स्टेटस तक पहुंच चुके हैं। लेकिन अभी ऑफिशियली WHO validate करेगा तब हम बोलेंगे कि काला आज़ार अब हमारे इंडिया से जा चुका है। ठीक है, यहाँ पर देखा गया काला आज़ार जो है ना वो बेसिकली इंडेमिक स्टेट्स में होते थे। चार स्टेट्स का नाम लिया गया है, यूपी, बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल। इनमें से जो यूपी और वेस्ट बंगाल है उन्होंने अपने टारगेट्स अचीव किए थे, बिहार और झारखंड अभी भी बाकी हैं। Vector borne disease control programme N V B P N V B D C P, ये ना एक पूरा बड़ा प्रोग्राम है, अम्ब्रेला प्रोग्राम है। जितने भी वेक्टर बॉर्न डिसीज़ होते हैं ना, जैसे कि मलेरिया तो है ही है, काला आज़ार हम लोगों ने देख ही लिया, इसके अलावा भी जापानीज इंसेफेलाइटिस, डेंगी, चिकनगुनिया या फिर लिम्फेटिक फिलियारिसिस, ये सारे मच्छरों के कारण ही हो रहे हैं। ऐसे जो भी वेक्टर बॉर्न डिसीजेज हैं इन सबको रोकना है और जड़ से मिटा देना है। मलेरिया के लिए तो अब पहली बार वैक्सीन भी डेवलप कर ली गई है। तो इस तरीके से दूसरे जगहों पर भी काम हो रहा है। निगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज़ हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया कि ग्लोबल हेल्थ एजेंडा में ना इन लोग को हम शामिल नहीं कर पाते हम लोग, इसीलिए। और हमेशा आप देखोगे poor countries, tropical countries, third world countries, इन सब जगहों पर रहता है वो। तो डब्ल्यू एच ओ ने फिलहाल अभी के लिए बीस ऐसे एन टी डीज़ को यहाँ पर सामने लिया है। अब यहाँ पर नाम लिखा है, ये सब आप लोग पढ़ सकते हो। इसके बाद ग्लोबल इम्पैक्ट काला-आज़ार का खतरनाक है, 149 कंट्रीज़ में अभी भी है, 1.5 बिलियन लोगों को ऐसा हो चुका है। अब वही है डब्ल्यू एच ओ का रोड मैप, जैसे हमने बताया कि 2030 तक भाई एन टी डीज़ को बिल्कुल ख़त्म कर देना है सारे। तो इतनी बातों का आपको ध्यान रखना था। तो आज के आर्टिकल में बस इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.